Hello everyone, welcome to MM Academy. मैं हूं Shashank Lakhera और आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा industrial revolution के बारे में, जिसको हिंदी में हम औद्योगिक क्रांति कहते हैं। world history में world history की जो शुरुआत है वो औद्योगिक क्रांति से ही होती है। इसके पहले मैंने रेनेसा जो टॉपिक है उसको कवर किया था, वो इंपॉर्टेंट है, लेकिन सिर्फ बैकग्राउंड के लिए जो है वो इंपॉर्टेंट है, लेकिन मेनली जो प्रश्न आते हैं वो industrial revolution से आपको देखने को मिलेंगे। प्रीलिम्स में हालांकि उतने क्वेश्चन नहीं आते, लेकिन मेंस में जो है बिल्कुल आपको world history से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप MM Academy app को डाउनलोड कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, ऐप को डाउनलोड करना होगा, फिर आपको यहाँ पर साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। आप एक ही सब्सक्रिप्शन में सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी जो है डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा M M academy dot in यह हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी जो है लॉगिन कर सकते हो। ये वेबसाइट का इंटरफेरेंस है, आप जाके जो है यहाँ पे कोर्सेज को परचेज कर सकते हो। आपको जो भी कोर्स परचेज करना हो, इनफैक्ट आप सिंगल कोर्स भी जो है यहाँ पे परचेज कर सकते हो। ये कुछ मेरे बारे में इन्फॉर्मेशन है। अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है और अगर आप मुझको फेसबुक और इंस्टाग्राम पे मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो आप इन आईडीज़ पे जो है मुझसे जुड़ सकते हैं। तो सबसे पहले समझ लो कि industrial revolution तीन फेज में जो है उसको डिवाइड करके रखा गया है। हम मेनली इस फेज की जो है बात करेंगे। अब तीन फेज में क्यों डिवाइड करके रखा गया है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन सिर्फ अभी के लिए आप इतना समझ लीजिए कि पहला फेज जो है industrial revolution का वो 1760 से लेकर 1850 तक चला। इसमें टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में आपको मैकेनाइजेशन देखने को मिलेगा, मतलब मशीन्स का यूज देखने को मिलेगा। माइनिंग हुई, मेटलर्जी हुई और steam engine बन गए। मतलब अब steam engine बन गए हैं तो इजीली जो है यहाँ पे अब ट्रांसपोर्ट का एक माध्यम मिल चुका है पूरी दुनिया को, मतलब यूरोप को मिल चुका है। तो यूरोप पे जब डेवलपमेंट हुआ तो धीरे धीरे जो है, क्योंकि यूरोप की ही कॉलोनीज रही हैं, इंग्लैंड की ही कॉलोनीज बहुत सारे देश रहे हैं, तो आगे चल के जो है ये steam engine की टेक्नोलॉजी वहां तक भी पहुंचेगी और वहां पे भी जो है धीरे धीरे लोकोमोटिव्स जो है शुरू होंगे। और आगे अगर आप देखोगे तो पूरी दुनिया में धीरे धीरे करके इसका विस्तार शुरू हो जाएगा और एक जो पूरी चेन है, मतलब सप्लाई चेन जो है यहाँ पे बन जाएगी और ट्रांसपोर्ट के काफ़ी सारे माध्यम जो है यहाँ पे बनाए जाएंगे। फिर आता है सेकंड फेज जो नाइनटीन सेंचुरी को हम मानते हैं। इसमें इन्वेंशन हुए बहुत सारे केमिकल्स के, स्टील ग्रोथ हुई इसमें, प्रोडक्शन मतलब बहुत बड़े मास लेवल प्रोडक्शन होने लगे, असेंबली लाइन्स जो है यहाँ पे लगाई जाने लगी। असेंबली लाइन मतलब जो कार्स जो बनती हैं, आपने देखा होगा कुछ इस तरीके का बेल्ट चलता रहता है, एक कार यहाँ पे बन रही है, एक कार यहाँ पे, एक कार यहाँ पे, कुछ यहाँ पे टायर फिट कर रहे हैं, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। तो इस तरीके से जो असेंबली लाइन है इसका जो है यहाँ पे शुरुआत हो गई थी और ये मेनली यूएसए से हुई थी, क्योंकि यूएसए में जो है फोर्ड जो कंपनी है उसकी शुरुआत हो चुकी थी, तो वहीं से जो है असेंबली लाइन्स को शुरू किया गया था और मेनली यूएसए, जर्मनी और फ्रांस में इन सब चीज़ों की जो है शुरुआत हुई थी। लेकिन अगर हम इस फर्स्ट फेज की बात करें तो ये ध्यान रखना, ये हम इंग्लैंड की बात कर रहे हैं। मेनली इंग्लैंड में ही जो है आपको जो फर्स्ट फेज है industrial revolution जो है देखने को मिलेगा, मतलब industrial revolution का फर्स्ट फेज। उसके बाद यूरोप के जो बाकी देश है वहां पे भी जो है वो चीज़ फैलने लगी। फिर थर्ड फेज में जिसपे हम आज की बात करते हैं ट्वेंटी सेंचुरी में, तो आज के समय communication technology, energy, internet, three D printing, तो ये सब चीज़ें हमको देखने को मिल रही हैं। और मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो को आप जिस भी माध्यम से देख रहे होगे, चाहे आप एक लैपटॉप पे देख रहे हो, आप उसको फ़ोन पे देख रहे हो, तो ये एक industrial revolution की जो है यहाँ पे देन है। industrial revolution की वजह से ही जो है आज हमारे पास कंप्यूटर, लैपटॉप, इंटरनेट, ये सब चीज़ें हमारे पास हैं। तो इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, तो सिंपली हम बात करेंगे industrial revolution एक्चुअली में है क्या, industrial revolution के पॉजिटिव नेगेटिव इंपैक्ट क्या रहे हैं और किस तरीके से industrial revolution ने जो है जो capitalism है उसको बर्थ दिया हुआ है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले industrial revolution समझ लीजिए कि industrial revolution एक्चुअली में था क्या। तो industrial revolution में जो ट्रांजिशन है वो हमको देखने को मिला है, मतलब न्यू मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस का। मतलब जिस तरीके से पहले कोई भी चीज़ बन रही थी पूरी दुनिया भर में, अब वो जो है एक सी बनने लगी। जी हाँ, मैं एक एक सी क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि एक अगर प्रोडक्ट मान लो कोई बन रहा है, एक सिंपल सा एक हम ले लेते हैं एक कर्टेन, मान लो एक कर्टेन कोई बन रहा है अमेरिका में, दूसरा कर्टेन बन रहा है इंडिया में, तीसरा कर्टेन बन रहा है चाइना में। इन तीनों में कोई समानता रही क्या उस जमाने में? नहीं, बिल्कुल भी नहीं रही। ये तीनों एक समान नहीं थे। लेकिन कुछ समय बाद अगर आप देखोगे तो मशीनें जब आ गई तो पूरी दुनिया में आपको एक वैरायटी देखने को मिलेगी। मतलब अगर मैं बात करूं कंपनी की, तो मान लो अगर कोई लेस का पैकेट यहाँ पे है, तो लेस चाहे आप अमेरिका में खरीदो, चाहे आप उसको इंडिया में खरीदो, चाहे आप उसको चाइना में खरीदो, ये तीनों के जो फ्लेवर है, तीनों की पैकिंग है, तीनों का जो जो भी चीज़ आप देखोगे तो वो आपको सेम देखने को मिलेगी, ठीक है। लेकिन क्या पहले के ज़माने में ऐसा था? क्या वही चद्दर आपको अमेरिका में मिल जाएगी? क्या वही जो कर्टेन है, मतलब वही जो कर्टेन आपको अमेरिका में मिल जाएगा, क्या वही कर्टेन आपको इंडिया में मिल जाएगा, क्या वही कर्टेन आपको चाइना में मिल जाएगा? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो अब क्या होता है, industrial revolution की शुरुआत हो चुकी है और धीरे-धीरे जो है फैक्ट्रीज लगना यहाँ पे शुरू हो जाएंगी। तो अब मैन्युफैक्चरिंग जो प्रोसेस है उसको बल्क, मतलब बहुत बड़े रूप में जो है यहाँ पे प्रोसेस होंगी। तो 1760 से लेकर 1870 के बीच में ये पूरी क्रांति जो है हमको देखने को मिलती है और इसने पूरी दुनिया में जो है चेंजेस ला दिए। जी हाँ बिल्कुल, क्योंकि अगर आप जहाँ पे भी अभी इस अभी जहाँ भी बैठे होगे इस वीडियो को देख रहे होगे, तो आप अपने आसपास देखोगे तो आपको 25 चीज़ें ऐसी मिल जाएंगी जो जो बहुत ज़्यादा चेंजेस लेके आई हैं। मतलब जो पहले के ज़माने में नहीं थी वो हाल मतलब पिछले कुछ सालों में ही जो है उनका इन्वेंशन हुआ है, ठीक है। तो धीरे धीरे करके अगर आप देखोगे तो सब चीज़ें जो है industrial revolution की ही देन है। और अब यहाँ पे होने लगा था मास प्रोडक्शन, मतलब बहुत ही बड़े रूप में जो है यहाँ पे प्रोडक्शन होने लगा था। इसके अलावा अब पहले क्या होता था, हैंड प्रोडक्शन होता था, मतलब हाथ से जो है यहाँ पे काम किया जाता था, लेकिन अब जो है मशीन्स के थ्रू जो है यहाँ पे काम किया जा रहा है। लेकिन मेन रोल अगर आप देखोगे तो इंग्लैंड में आयरन प्रोडक्शन भी काफ़ी होता था और स्टीम पावर का भी जो है यहाँ पे यूज़ बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था। तो अब सिंपली मास प्रोडक्शन होने लगा, मतलब बहुत ही बड़े रूप में यहाँ पे प्रोडक्शन होने लगा। इसके अलावा जब आयरन आ गया इनके पास तो इन्होंने मशीन टूल्स भी जो है यहाँ पे बनाने शुरू कर दिए। और उस समय सबसे ज़्यादा जो कोल है वो इंग्लैंड में ही पाया जाता था, क्योंकि बाकी जगह अगर आप देखोगे तो सरप्लस मात्रा नहीं थी, लेकिन इंग्लैंड के पास बहुत ही बड़े लेवल का कोल था और बहुत ही हाई क्वालिटी का कोल था, जिससे जो है यहाँ पे कुछ जो मतलब steam engine है, स्टीम पावर है, उनको भी जो है यहाँ पे जनरेट करा जा सके। इसके अलावा industrial revolution जो टर्म है ये ऑगस्ट ब्लैंक्वी ने जो है कॉइंड करी है, एक फ्रेंच इकोनॉमिस्ट है ये। 1837 में इन्होंने इस चीज़ को यहाँ पे बताया था कि जो इकोनॉमिक और सोशल चेंज आए हैं नेटिव इंडस्ट्रीज कुछ सिंपल इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू, तो इसी को जो है इन्होंने यहाँ पे टर्म कर दिया कि ये industrial revolution है। अब यहाँ पे होता क्या था, इंडस्ट्रीज में अब फैक्ट्रीज आ गई हैं, ठीक है, मतलब सिंपल इंस्ट्रूमेंट लगा के जो है यहाँ पे फैक्ट्रीज बना ली गई हैं। इसके अलावा ये पावर रिडन मशीन है, मतलब ये पावर से जो है यहाँ पे चलती है। अब लेकिन अब क्या होता है कि इसके पहले की कहानी क्या थी, मतलब लेट मेडिवल और अगर हम एटीन सेंचुरी की बात करें तो उस जमाने में क्या होता था, यूरोप में क्या चल रहा था, वो समझना जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे अगर आप देखोगे तो दुनिया भर की जो इकोनॉमी है वो एग्रीकल्चर पे ही बेस्ड रही है। हाँ, आज ज़रूर हम बात करते हैं कि industrialisation हो गया है, अमेरिका में आपको industrialisation देखने को मिलेगा, बहुत सारी कंपनीज देखने को मिलेगी, लेकिन कोई भी देश अगर अ, मैंने मेडिवल हिस्ट्री में भी आपको बताया कि जब कोई भी देश इकोनॉमिक डाउनफॉल आता है तो वो वापस एग्रीकल्चर की तरफ ही मूव करता है, क्योंकि एग्रीकल्चर वो चीज़ होती है जो उस देश को उभार सकती है। तो अगर आप देखो तो यूरोपियन सोसाइटी में क्या होता था कि सभी लोग एग्रीकल्चर पे ही बेस्ड हुआ करते थे। जैसे भारत में सबसे ज़्यादा लोग आपको एग्रीकल्चर पे बेस्ड देखने को मिलेंगे, एक ज़माने में इंग्लैंड में भी लोग जो है एग्रीकल्चर पे ही बेस्ड रहे हैं। उस ज़माने में क्या होता था कि कोई मशीनरी थी नहीं, कोई मशीनरी नहीं थी, वाटर पावर और स्टीम भी नहीं थे, ठीक है ना। लेकिन उस समय जो है यहाँ पे इन्हीं के थ्रू अब इंडस्ट्रीज जो है यहाँ पे चलाई जाएगी। अब जो मैनुअल लेबर है वो बेसिकली चीफ सोर्स रहा है पावर का, ठीक है, कि मैनुअल लेबर से जो है यहाँ पे काम करवाया जाए, मशीन तो थी नहीं तो लेबर्स के थ्रू जो है यहाँ पे काम हुआ करता था। अब हर जो विलेज है, हर एक गांव जो है अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट है, मतलब वो वहाँ पे खुद चीज़ें जो है कर रहा है, अपने हिसाब से जो है चीज़ों को वो मैन्युफैक्चर करते थे। लेकिन उस समय अगर आप देखोगे तो रोड जो है उतनी अच्छी नहीं थी, ठीक है, और ट्रैवलिंग जो है रिस्की हुआ करती थी और बहुत सारे ट्रबल्स भी जो है यहाँ पे देखने को मिलते थे, मतलब रास्ते में लूट भी कोई लेता था। इसके अलावा रोड्स भी जो है उतनी अच्छी नहीं थी, तो काफ़ी समय लगता था, काफ़ी दूर जाने में जो है समय लगता था, तो इस वजह से लोग जो है विलेज तक ही जो है वहाँ पे रह गए। अब इसकी वजह से क्या होता था, कनेक्टिविटी अच्छी नहीं है तो लोग क्या है लार्ज स्केल तक माइग्रेट नहीं कर पाते थे और लार्ज स्केल पे हम लोग कॉर्पोरेट एक्टिविटी देखने को नहीं मिलती थी। मतलब जो गांव की चीज़ें हैं वो शहर तक नहीं पहुंच पा रही थी। क्यों नहीं पहुंच पा रही थी? क्योंकि जो रोड्स हैं वो सही नहीं है, प्रॉपर कनेक्टिविटी नहीं है और लोग ये सोचते हैं हम कब जाएंगे अपना माल बेचने के लिए और फिर कब जो है हम वापस आएंगे। तो ये भी जो है काफ़ी सारे यहाँ पे ट्रबल्स हमको देखने को मिलते हैं।
अब होता क्या है, बिगिनिंग हो जाती है industrial revolution की। तो industrial revolution की शुरुआत किस तरीके से होती है, तो ये इंग्लैंड में शुरू होता है 18 और 19वीं शताब्दी में। अब मेन पार्ट क्या रहा है इसका, डिजायर, मतलब इच्छाएं। मतलब रेनेसा में ये देखा गया है कि रेनेसा में किस तरीके से लोग जो है एक दूसरे से यहाँ पे प्रभावित हो रहे थे, ठीक है। इसी तरीके से जो है यहाँ पे लोगों की डिजायर अब बढ़ रही थी। इस तरीके से लोगों ने कुछ अपने बेसिक जो है लॉज को भी यहाँ पे बना लिया था। एक मेन मैनकाइंड के एक बेसिक लॉज होते हैं। अब वो बेसिक लॉ क्या कहलाते हैं कि भाई एक हैप्पी लाइफ हो, ठीक है, हम जो है एक बहुत अच्छी लाइफ को एंजॉय कर सकें, हमारे पास थोड़ा वेल्थ भी हो, जिससे जो है हम हम उस वेल्थ को पूरा एक्यूमुलेट कर पाएँ और वहाँ पे जो है यूज़ कर पाएँ, मतलब एक अच्छी लाइफ को जो है यहाँ पे जी पाएँ। अब इन सब चीज़ों को करने के लिए एक काम भी होना चाहिए, काम अच्छा होगा तो पैसे अच्छे आएंगे, ठीक है। अब पैसे जब अच्छे आएंगे तो मेनली जो है हम अपनी लाइफ को जो है और अच्छा बना पाएंगे। तो अब देख लो एक बार यूनाइटेड किंगडम को मैप पे। अब यूनाइटेड किंगडम की कहानी अगर आप मैप में देखोगे तो यह है यूनाइटेड किंगडम, और ये आपको यूरोप से कटा हुआ देखने को मिलेगा। आप देखो ये पूरा यूरोप है, यहाँ पे देखो सब देश काफी जुड़े हुए हैं, लेकिन इंग्लैंड जो है वो आपको यूनाइटेड किंगडम बिल्कुल अलग देखने को मिलेगा, ठीक है। और यहीं पे जो है शुरुआत होगी किसकी, industrial revolution की। आपको पता है इंग्लैंड अगर आप चारों तरफ से देखोगे तो पानी से घिरा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे पोर्ट्स भी अवेलेबल हैं। इसके अलावा इजीली जो है यहाँ पे ट्रेड हो सकता है। ये अपना जो सामान है स्वीडन भेज सकते हैं, ये अपना जो सामान है यहाँ पे इस तरफ भेज सकते हैं, यूएसए वगैरह में भेज सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे भेजेंगे तो हर तरफ से अगर आप देखोगे तो चारों तरफ जो है आपको समुद्र देखने को मिलेगा और इसका काफी ह्यूज बेनिफिट मिलेगा किसको, यूनाइटेड किंगडम को। अब होगा क्या कि ऐसे कौन से फैक्टर्स रहे हैं कि industrial revolution जो है इंग्लैंड में ही शुरू हुआ। देखो इसका सबसे मेन एडवांटेज रहा है इंग्लैंड को कि इसके पहले ही एक बार एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन जो है आ चुका है सेवनटीन सेंचुरी में। तो सेवनटीन सेंचुरी में एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन आया तो एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन ने क्या किया कि एग्रीकल्चर को काफी बूस्ट दिया। तो एग्रीकल्चर जब बूस्ट हुआ तो लोगों के पास, मतलब जो लोग हैं अपर क्लास के जो लोग हैं उनके पास काफी अच्छा पैसा आने लगा, ठीक है। अब एग्रीकल्चर सरप्लस मात्रा में हो गया तो इससे क्या हो गया, कैपिटल जनरेट होने लगा, तो इंडस्ट्री भी जो है प्रोग्रेस में आ गई। मतलब जब भाई पैसे ज़्यादा आ रहे हैं, एग्रीकल्चर से काफ़ी अच्छा हो रहा है, ये आसपास की जगहों पे जो है अपना सामान यहाँ पे निर्यात कर रहे हैं, तो अब क्या होगा, ये इनको पैसे मिलने लगे हैं तो अच्छा कैपिटल इनके पास जनरेट हो गया। अब यहाँ पे मर्चेंटलिज्म भी आ गया, मतलब ट्रेडिंग ऑफ प्रॉफिट, कि यहाँ पे सिर्फ हमको ट्रेड करना है, किसके लिए ट्रेड करना है, प्रॉफिट के लिए करना है, मतलब पैसों के लिए करना है। अब इंग्लैंड की अगर आप कोस्ट लाइन भी देखोगे तो ये बहुत बड़ी थी, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारी इनलैंड रिवर्स भी रही है, तो इसकी वजह से कनेक्टिविटी बहुत अच्छी रही है इंग्लैंड की। और ये चीज़ काफ़ी अच्छी रही कि इंग्लैंड के पास काफ़ी सारे सी पोर्ट्स हैं, तो इसकी वजह से जो रॉ मटेरियल का प्रोक्योरमेंट है वो यहाँ पे होने लगा है। अब रॉ मटेरियल कहाँ कहाँ से आ रहा है, तो देखो इंग्लैंड ने जो जो अपनी कॉलोनीज बना के रखी हैं वहां से ये रॉ मटेरियल लेके आ रहे हैं और फिर उस चीज़ को कहाँ पे डेवलप कर रहे हैं, इंग्लैंड में।
तो क्या हो रहा है, इंग्लैंड को काफी अच्छे पैसे मिल रहे हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट रोल industrial revolution में प्ले किया है कोल ने और आयरन ने। अब कोल ने सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है क्योंकि कोल जो है बहुत ही बड़ी मात्रा में इंग्लैंड में पाया जाता है और क्वालिटी भी बहुत सुपीरियर है। अब जब क्वालिटी अच्छी है तो पावर भी यहाँ पे ये जनरेट कर सकते हैं। इसके अलावा क्या करेंगे, जो मशीन्स हैं, मशीन्स को जो है यहाँ पे उन पावर से जो है यहाँ पे चला सकते हैं, ठीक है। steam engine बन गया था, steam engine क्या करता है, हीट एनर्जी उसको दोगे आप तो वो जो है यहाँ पे वर्क करेगा। अब इंग्लैंड जो है एक वैसा एम्पायर रहा जहां पे जो सूर्य है वो कभी अस्त नहीं हुआ, लेकिन वहीं जो कॉलोनीज रही हैं वो बहुत ही भारी भारी मात्रा में जो है रॉ मटेरियल सप्लाई करती थी, किसको, इंग्लैंड को। इसके अलावा वो कॉलोनीज जो इनको रॉ मटेरियल सप्लाई कर रही हैं वो इनकी एक मार्केट भी है, ठीक है, क्योंकि जो कॉटन भारत में होता था, भारत से इंग्लैंड जाता था, वहां से जो कपड़े बन के आते थे वो वापस कहाँ बिकते थे, भारत के मार्केट में बिकते थे। तो जो इंडिया का मार्केट है वो इंग्लैंड के लिए एक, इंग्लैंड इंग्लैंड यहाँ पे रूल तो कर रहा था, लेकिन इंग्लैंड के लिए क्या है एक चीज, इंग्लैंड के लिए भारत एक मार्केट भी है। ऐसे ही भारत के साथ साथ और भी जो कॉलोनीज है वो सब क्या है, इंग्लैंड के लिए एक मार्केट है। तो इंग्लैंड बहुत हैवी लेवल पे जो है यहाँ पे पैसा कमा रहा है। अब लेबर क्या हो चुकी है, लेबर भी जो है यहाँ पे स्किल्ड है, ठीक है। लेकिन ठंड के समय क्या होता था, तो ये जो है अपने घरों में जो है यहाँ पे काम किया करते थे। अब देखो कुछ इस तरीके की यहाँ पे कहानी हो गई है कि अगर आप इंग्लैंड में दस लोग देखोगे तो दस में से छह जो है वो क्या है, एग्रीकल्चर पे काम कर रहे हैं, लेकिन चार जो है वो हैंडीक्राफ्ट में स्किल्ड है, मतलब वो माहिर है किसमें, घर के कामों में, मतलब हैंडीक्राफ्ट में जो है यहाँ पे स्किल है। अब देखो उस समय अगर आप देखो तो एग्रीकल्चर में भी उतना बूस्ट नहीं रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हर समय जो है यहाँ पे खेती ही हो रही है। विंटर्स का समय आता है तो लोग यहाँ पे क्या करते हैं, तो वो होमवर्क्स करने लगते हैं, मतलब हैंडीक्राफ्ट का काम करने लगते हैं। क्यों? क्योंकि ठंड में जो है यहाँ पे खेती कर नहीं सकते, पूरी जो खेत है वो बर्फ से ढक जाते हैं, तो फिर क्या करेंगे, तो ये हैंडीक्राफ्ट के जो यहाँ पे काम करते हैं। तो अब इंग्लैंड के लोग जो है उनके पास दो स्किल है, एक स्किल तो उनके पास एग्रीकल्चर की है और दूसरी स्किल जो है उनके पास आ गई है किसकी, हैंडीक्राफ्ट की। अब क्या होता है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट भी जो है इनका यहाँ पे साथ देती है। इंग्लैंड में, इंग्लैंड पहले ही से जो है यहाँ पे डेवलप्ड हो रहा है धीरे धीरे, ठीक है, क्योंकि एडिक्वेट ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी जो है सरकार ने डेवलप कर दी। इसके अलावा इनके पास क्रिस क्रॉस्ड कैनाल है, कैनाल को भी जो है सरकार ने डेवलप कर दिया, क्योंकि मेनली जो है यहाँ पे लोग एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट है और इंग्लैंड के पास काफ़ी भारी मात्रा में पैसा आ रहा है, क्योंकि बाकी जो कॉलोनीज है वो सब इनको यहाँ पे पैसा भी भेज रही हैं, वहाँ से रेवेन्यू भी जनरेट हो रहा है और इसके अलावा रॉ मटेरियल भी जो है वो प्रोवाइड करेंगी, ठीक है। तो ये सब जो है यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन के लिए यूज होने लगे। इसके अलावा इन्होंने एक नई टेक्निक भी जो है यहाँ पे रोड बनाने की बना, मतलब रोड बनाने की यहाँ पे निकाल ली। किस तरीके से, जो बोल्डर जो बड़े-बड़े होते हैं उनको डाला जाता है, उसके ऊपर फिर पतली जो गिट्टी है उसको उसको डाला जाता है और उसके बाद जो क्ले है उससे जो है यहाँ पे रोड बना दी जाती है। तो इस तरीके की टेक्निक जो है ये इंग्लैंड में भी निकाली गई, इससे जो है ट्रांसपोर्टेशन काफ़ी बूस्ट हुआ। तो अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक रीज़न और रहा है कि बाकी कॉन्टिनेंट्स के मुकाबले बाकी देशों में अगर आप देखोगे तो आपको उतनी शांति देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन इंग्लैंड में हमेशा से ही जो यहाँ पे पीस रही है, ठीक है। इसकी वजह से क्या हुआ है कि यहाँ पे उतना वायलेंस नहीं हुआ, तो लोगों को जो है अच्छे से अच्छा जो है यहाँ पे, मतलब लोगों ने अपनी जो है इंडस्ट्रीज यहाँ पे सेटअप की, लोगों ने अच्छे से जो है अपना काम यहाँ पे वर्क किया। अब इनका रॉ मटेरियल जो है कॉलोनीज से आ रहा है भारत से। इसके अलावा बैंक्स और बैंकिंग सिस्टम भी जो है डेवलप हो गए हैं। एक्चुअली में सबसे पहले ये इटली में शुरू हुआ था, बैंक्स और बैंकिंग सिस्टम जो है इटली में शुरू हुआ था, लेकिन इंग्लैंड में भी जो है यहाँ पे शुरू हो गया है। इसके अलावा इनोवेशन इन्वेंशंस हुए, इन्होंने भी जो है industrial revolution में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, ठीक है। इसके अलावा strong property laws, political institution, और सबसे इंपॉर्टेंट रीजन रहा है लो पॉपुलेशन, ठीक है। अब लो पॉपुलेशन है तो लो पॉपुलेशन की वजह से क्या होगा कि हाई कॉस्ट लेबर रही इंग्लैंड में। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि उस समय अगर आप देखोगे तो इंग्लैंड की आबादी ज़्यादा नहीं थी, इंग्लैंड की आबादी मुश्किल से तीन चार करोड़ के आसपास रही होगी, ठीक है। और अब इसकी वजह से क्या होता है कि मोस्ट लोग किस पर डिपेंडेंट है, एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट है। कुछ ही लोग जो है हैंडीक्राफ्ट और हैंडीक्राफ्ट का काम जानते हैं। तो अब क्या होता है कि सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है industrial revolution में ये लो पॉपुलेशन और हाई कॉस्ट लेबर। जितने कम लोग होंगे उनको उतना ज़्यादा पैसा जो है यहाँ पे पे करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसकी वजह से क्या होगा कि इंग्लैंड के भी जो मतलब इंडस्ट्रियलिस्ट होंगे, मतलब जो इंडस्ट्रीज यहाँ पे लगाएंगे, उनको बहुत ज़्यादा अमाउंट पे जो है पैसा देना होगा किसको, लेबर को। और इसके अलावा incentive to invent and machines, तो बेसिकली अब जो है यहाँ पे मशीन्स का भी जो है यहाँ पे इन्वेंशंस होने लगेगा। तो मेनली अगर आप industrial revolution में देखोगे तो जो हाई कॉस्ट लेबर है उसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अब आप यहाँ पे ये बोल सकते हो कि सर इंग्लैंड में ही क्यों जो है industrial revolution की शुरुआत हुई, क्योंकि देखो पूरे यूरोप में अगर आप देखोगे तो जितनी फैसिलिटीज इंग्लैंड के पास हैं उतनी फैसिलिटी किसी के पास नहीं है, क्योंकि इंडस्ट्री लगाने के लिए क्या चाहिए, रॉ मटेरियल चाहिए, एक steam engine चाहिए, मतलब एक फैक्ट्री चलाने के लिए कुछ पावर की ज़रूरत पड़ेगी, तो इन्होंने ये भी डेवलप कर लिया है। रॉ मटेरियल भी है, इनकी कॉलोनीज भी हैं, इनका जो पूरा देश है वो शांत है, वहाँ पे कोई भी वायलेंस नहीं हो रहे। तो इसके वजह से जो है काफ़ी सारे पोटेंशियल आपको इंग्लैंड में देखने को मिलेंगे, जिससे जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट यहाँ पे शुरू हुआ। और पूरी कंडीशन अगर आप देखोगे तो इंग्लैंड में जो है चेंजेस हमको अब देखने को मिलेंगे, मतलब पूरी कंडीशन जो है इंग्लैंड के फेवर में रही है कि इंडस्ट्रीज जो है आप यहाँ पे लगा सकते हो। और लोगों ने धूमधाम से जो है यहाँ पे फिर इंडस्ट्रीज लगाना शुरू हुई। और जिसकी आज हम बात करते हैं क्लाइमेट चेंज के बारे में, तो जब जो विकसित देश है, मतलब जो अभी जो डेवलप्ड, जो डेवलपिंग कंट्रीज है, मतलब जैसे हम जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, तो हमसे बोला जाता है कि जो सी ओ टू का एमिशन है, कार्बन एमिशन है, उसको कम किया जाए। तो इंडिया की जो सरकार है वो इस चीज़ को बोलती है कि पिछले डेढ़ सौ दो सौ सालों में आपने जो पॉल्यूशन किया है उसका क्या, ठीक है, आप तो डेवलप्ड हो गए वो करके, तो अब हमारा भी समय है तो हमको भी जो है थोड़ा सा डेवलप्ड हो जाने दो, और हम जो है यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं कि हम किसी तरीके से जो सी ओ टू है उसको हम कम कर पाए, मतलब सी ओ टू जो कार्बन एमिशन है उसको हम यहाँ पे कम कर पाए। लेकिन कंपैरेटिवली अगर आप देखोगे तो उनसे जो है हम बहुत कम ही जो है कार्बन एमिशन करते हैं।
तो अब देखो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स भी जो है यहाँ पे शुरू हो गए थे। अब टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट कैसे हुए? सबसे पहला जो है टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट टेक्सटाइल इंडस्ट्री में देखने को मिला है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सेमी ऑटोमेटिक और सेमी मैकेनाइज्ड जो मशीन्स हैं उनको जो है यहाँ पे डेवलप कर लिया गया। अब टेक्सटाइल टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज जो है उन्होंने उनको जो है बहुत सारे यहाँ पे एडवांटेजेस होना शुरू हो गए थे, क्योंकि अब यहाँ पे जो है डेवलपिंग जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे आने लगेंगी। 1773 में होता क्या है, जॉन केन जो है यहाँ पे एक फ्लाइंग शटल जो है यहाँ पे बना लेते हैं, ये आप देख सकते हो। तो फ्लाइंग शटल जो है यहाँ पे डेवलप कर ली गई है। इसकी जो स्पीड है वो डबल है, तो वीविंग डबल तरीके से हो सकती है, ठीक है ना। इसके अलावा लेबर को भी जो है यहाँ पे सेव किया जा सकता है। फिर स्पिनिंग जेनी भी आ गई और उसके बाद पावर लूम भी जो है 1785 में हमको देखने को मिलेगा। तो ये आप देख सकते हो ये कुछ इस तरीके का स्पिनिंग जेनी जो है यहाँ पे बना ली गई है। यहाँ पे कितने सारे जो धागे हैं आप लगा सकते हो। फिर उसके बाद पावर लूम जो है 1785 में जो एडमंड कार्टराइट है तो उन्होंने जो है यहाँ पे इसको एडवेंट एडवेंट जो है कर दिया था। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो ये आपको पावर लूम देखने को मिलेगा। अब कितने सारे धागे हैं आज की मशीन में आपको दिखा रहा हूँ, तो इस तरीके का पावर लूम जो है हमको देखने को मिलता है और फिर जो है यहाँ पे कपड़ा बनाया जाता है। तो बेसिकली आप देख सकते हो किस तरीके से जो है यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी है वो यहाँ पे चेंज हुई है। आप देखो यहाँ से और इस तक का सफ़र एक बहुत ही बड़ा सफ़र जो है पूरी दुनिया ने यहाँ पे तय किया हुआ है। अब होता क्या है आगे चल के steam engine भी बन चुका है। तो steam engine जो है जेम्स न्यू कॉमन ने 1705 में बनाया था, लेकिन एक्चुअली इसको जेम्स वॉट ने डेवलप किया था 1769 में। इन्होंने बनाया तो था, लेकिन यहाँ पे इन्होंने जो है कंडेंसर वगैरह और जो है इसमें फिट किया था जेम्स वॉट ने। तो 1769 में कुछ इस तरीके का जो steam engine है वो यहाँ पे बना दिया गया था। इसके अलावा steam engine बन गया तो अब स्टीम लोकोमोटिव भी बन गया, ठीक है। तो जो ये चके लगा दिए यहाँ पे तो स्टीम लोकोमोटिव ये बन गया। इसके अलावा स्टीम बोट भी यहीं बन जाएगी। तो बहुत सारी चीज़ें जो है यहाँ पे शुरू होने लगी और आगे चल के कुछ इस तरीके का दृश्य जो है हमको देखने को मिलता है। तो इस तरीके की इंडस्ट्री जो है यहाँ पे अब सेटअप हो गई है। लेकिन अगर आप टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज के अलावा भी देखोगे तो एक इंडस्ट्रीज और डेवलप हुई है, वो है केमिकल इंडस्ट्री, क्योंकि कपड़ा बनाने में केमिकल्स का भी जो है यहाँ पे यूज होता है, ठीक है। तो केमिस्ट्री ने भी जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है industrial revolution में। कैसे जो हेनरी कैंडविश है उन्होंने जो है केमिकल कंपोजिशन ऑफ वाटर इसको डिस्कवर्ड कर दिया था। इसी समय अगर आप देखो तो सल्फ्यूरिक एसिड का डेवलपमेंट हो गया था, सोडा को भी जो है यहाँ पे डिस्कवर्ड कर दिया गया था। तो केमिकल इंडस्ट्रीज जो है उनको भी यहाँ पे काफी मोमेंटम जो है यहाँ पे मिलने अब लगा था। इसके अलावा इन सब में इंपॉर्टेंट रोल आपको कोल का देखने को मिलेगा। कोल की इंपॉर्टेंस क्या थी? तो इंग्लैंड में जो कोल की माइनिंग है वो बहुत ही हाई लेवल पे होती थी और बहुत ही बड़े लेवल पे कोल जो है इंग्लैंड में प्रोड्यूस करता था। मतलब इंग्लैंड जो है बहुत ही बड़े लेवल पे कोल को जो है प्रोड्यूस करता था और इसके साथ साथ ये ईजिली अवेलेबल भी था और सस्ता भी था। तो हीट सोर्स का सबसे सस्ता साधन रहा है क्या? कोल, क्योंकि लकड़ियां कितनी जलाओगे, लकड़ियां उतनी पावर थोड़ी ना प्रोवाइड कर पाएंगी। तो कोल भी जो है सरप्लस मात्रा में इंग्लैंड के पास अवेलेबल था। इसके अलावा अब इन्होंने क्या किया, आयरन का भी प्रोडक्शन जो है यहाँ पे शुरू कर दिया। तो अब मशीन्स के टूल्स भी जो है बनने शुरू हो गए। तो जब कोल बना, कोल मतलब कोल आया, कोल के बाद जो है इनके पास आयरन भी आया, तो इन्होंने क्या किया, अब अपना जो है डेवलपमेंट यहाँ पे शुरू कर दिया। अब industrial revolution के इम्पैक्ट क्या हुए तो वो हम समझते हैं। तो बेसिकली industrial revolution ने जो है एक फैक्ट्री सिस्टम को जो है यहाँ पे लेके आया। अब फैक्ट्री सिस्टम क्या होता है? अब घर पे क्या हो रहा था पहले, भाई एक एक इंसान जो है यहाँ पे काम कर रहा था, लेकिन फैक्ट्री सिस्टम में एक साथ जो है बहुत सारे लोग जो है यहाँ पे कलेक्टिवली जो है काम कर रहे हैं। इसके अलावा जो आर्टिकल्स और गुड्स की जो वैरायटी है वो भी जो है यहाँ पे मैन्युफैक्चर्स होने लगी और लार्ज क्वांटिटी में जो है यहाँ पे मैन्युफैक्चर होने लगी बिग बिग फैक्ट्रीज में, ठीक है। तो बहुत ही बड़ी फैक्ट्रीज में और बहुत ही बड़े लेवल पे जो है यहाँ पे गुड्स का जो है प्रोडक्शन होने लगा है। इसका एक मेजर इकोनॉमिक इंपैक्ट भी हमको देखने को मिलता है कि जो गुड्स की क्वांटिटी है वो भी जो है यहाँ पे जो क्वांटिटी है वो भी यहाँ पे जो है धीरे धीरे यहाँ पे बढ़ती गई। इसके अलावा क्वालिटी में भी जो है इंप्रूवमेंट यहाँ पे देखने को मिला है। अब इसके अलावा क्या डेवलपमेंट हुए, तो भाई जब इंडस्ट्रीज यहाँ पे लग रही हैं तो उसके अलावा कम्युनिकेशन को भी डेवलप किया गया, ट्रांसपोर्टेशन को भी जो है डेवलप किया गया, क्योंकि जब माल एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना होगा तो उसके लिए ट्रांसपोर्टेशन की जो है ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा कम्युनिकेशन जो है आपको पता है, फिर उसके बाद जो है टेलीफोन वगैरह जो है टेलीग्राफ, इन सब चीज़ों को भी जो है यहाँ पे लेके आया गया था और इसके बाद जो है कम्युनिकेशन भी जो है यहाँ पे स्टार्ट हो गया था। उसके बाद अर्बनाइजेशन भी होने लगा, लोग जो है गाँव छोड़ के यहाँ पे शहर की तरफ आने लगे, तो लेबर भी जो है यहाँ पे बढ़ती गई, लोग काम की तलाश में आते गए, तो बहुत सारी इंडस्ट्रीज भी जो है यहाँ पे खुलती गई हैं। इसके अलावा जो रोड, ब्रिजेस, रेलवे ट्रैक्स और कैनाल्स हैं, इनका भी जो है यहाँ पे प्रॉपर डेवलपमेंट शुरू हो गया था। जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी ब्रिटेन की, ये बेसिकली जो है रॉ रॉ कॉटन पे जो है यहाँ पे डिपेंडेंट रही है। तो ये क्या करती थी, अमेरिका और इंडिया से जो है यहाँ पे इनका पूरा मटेरियल आता था, पूरी सप्लाई जो है यहाँ पे इंडिया की होती थी और इस वजह से इंडिया की जो फैक्ट्रीज है वो यहाँ पे ठप पड़ गई थी। तो जो हमारा पूरा कॉटन है वो कहाँ चला जाता था, अमेरिका मतलब इंग्लैंड चला जाता था और वहाँ से जो है वापस बन की चीज़ें आती थी और यहाँ पे बिकती थी। तो यूरोप अब क्या करता है, मैन्युफैक्चर को एक्सपोर्ट करता है, ठीक है, और यहाँ पे फूड की जो है डिमांड करता है। मतलब यहाँ पे सभी लोग अब इंग्लैंड में क्या हो रहा है, सब लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं भाई, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं गुड्स को, लेकिन फूड की कमी हो गई क्योंकि भाई एग्रीकल्चर से लोग यहाँ पे दूर आने लगे क्योंकि उनका पैसा दिखने लगा, ठीक है, क्योंकि उनके पास अब भाई उनको लेबर भी मतलब उनको पैसा भी यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, तो वो क्या करेंगे अब, तो एग्रीकल्चर की तरफ वो मूव नहीं हो रहे, तो अब जो है फूड कहाँ से आने लगा, तो भाई एशिया की तरफ से यहाँ पे फूड जाने लगा और एक्सचेंज में जो है यहाँ पे कपड़े आने लगे। तो इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे शुरू हो गई। इसके अलावा एग्रीकल्चर पे भी जो है काफ़ी इंपैक्ट हुआ, कुछ इन्वेंशन जो है एग्रीकल्चर पे भी यहाँ पे हुई, एग्रीकल्चरल मशीन्स बनाई गई, मैकेनिकल प्लग जो है यहाँ पे शुरू हुआ, कल्टीवेटर्स, ड्रिल, थ्रेशर्स, इन सब चीज़ों को यहाँ पे डेवलप किया गया। इसके अलावा industry, banking, insurance, stock exchange, markets, joint stock, ये भी जो है धीरे धीरे यहाँ पे बढ़ना शुरू हो गए। तो जैसे जैसे इंडस्ट्रियलिज्म जो है यहाँ पे आगे बढ़ा, मतलब industrial revolution यहाँ पे आगे बढ़ा, तो इंडस्ट्रीज को भी डेवलप किया गया और धीरे धीरे लोगों की भी जो हालत है वो यहाँ पे सुधरती गई। लेकिन उनकी हालत सुधरी जो फैक्ट्रीज के मालिक हैं, जो वर्कर हैं, जो काम कर रहे हैं, जो ये लोग हैं, इनकी ज़िंदगी तो यहाँ पे ख़त्म हो गई थी पहले से। उसका रीज़न मैं आपको बताऊंगा। तो इसका इम्पैक्ट क्या हुआ सोसाइटी पे, तो हम ये जो है बात करते हैं। तो ये रेवोल्यूशन जो है सोसाइटी पे चेंज लेके आया। इस रेवोल्यूशन ने जो है यहाँ पे इंडस्ट्रियल capitalism, ठीक है ना, इंडस्ट्रियल कैपिटल क्लास और वर्किंग क्लास को जो है यहाँ पे जन्म दिया। मतलब अब दो क्लास में जो है पूरी लोग यहाँ पे डिवाइड हो गए थे। एक तरफ थे वर्किंग क्लास और एक तरफ थे इंडस्ट्रियल कैपिटल क्लास, जो इंडस्ट्रियलिस्ट कहलाते हैं, ठीक है। अब एक वास्ट मेजोरिटी ऑफ पीपल जो है ये वेज अर्नर्स पे जो है यहाँ पे काम करने लगे थे, मतलब डेली काम करके और पैसे कमाने वाले जो हैं लोग यहाँ पे हमको देखने को मिल रहे हैं। तो ये जो है सोसाइटी पे इम्पैक्ट पड़ा है। अब इसके नेगेटिव इंपैक्ट क्या रहे, मतलब यहाँ तक तो हमने देख लिया कि भाई industrial revolution से लोगों को जो है रोजगार मिला, इंडस्ट्रियलिज्म जो है यहाँ पे शुरू हुआ, मशीन्स के थ्रू जो है यहाँ पे काम होने लगा। लेकिन ये जो मजदूर हैं इनका क्या हुआ, इन पे क्या इंपैक्ट हुआ? तो भाई यहाँ पे सबसे पहले तो मजदूरों का एक्सप्लॉयटेशन शुरू हुआ, ठीक है। वर्किंग मतलब करीब करीब सोलह अठारह घंटे जो है इनसे काम कराया जा रहा है। अब इसकी वजह से इनकी जो लिविंग कंडीशन है वो सही नहीं थी और इनको उतने पैसे भी नहीं दिए जा रहे, क्योंकि अब जो है इस समय तक आते आते जो आबादी है यूरोप की, जो इंग्लैंड की आबादी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, तो वहाँ पे जो वेजेस है वो कम हो गए हैं, उतना पैसा उनको नहीं मिल रहा, ठीक है। तो वर्कर को जो है आप एक्सप्लॉयटेशन होने लगा कि सोलह से अठारह घंटे काम कराने लगाया, मतलब सोलह से अठारह घंटे जो इन्होंने काम कराने लगे उनसे। इसके अलावा capitalism की शुरुआत हुई। अब capitalism क्या होता है, जिसको हम पूंजीवाद कहते हैं। पूंजीवाद का मतलब होता है कि सिर्फ पूंजी यहाँ पे जोड़ो, ठीक है। फिलोसफी ऑफ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, मतलब सिर्फ और सिर्फ पैसों पे ध्यान दो, पैसों पे जो है यहाँ पे मतलब ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट टर्न होना चाहिए, चाहे उसके लिए लेबर को मरना पड़े, अठारह घंटे बीस घंटे का काम कर रहा करने दो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो है यहाँ पे प्रॉफिट जरूर मैक्सिमम यहाँ पे होना चाहिए। अब इसके अलावा क्या हो रहा है, जो ट्रेडिशनल वीवर्स हैं, मतलब जो गांव में जो काम कर रहे हैं, उन सबके बिजनेस खत्म हो गए। क्यों? क्योंकि बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज जब यहाँ पे शुरू हो गई तो वो बल्क में प्रोडक्शन करते थे और उनको जो है माल यहाँ पे सस्ता पड़ता था। क्यों? क्योंकि उनको कच्चा माल ही पहले से सस्ता पड़ रहा है, तो बना के भी बेचेंगे तो उनको जो ट्रेडिशनल वीवर्स हैं उनके कंपैरिजन में काफ़ी कम पे जो है यहाँ पे इंडस्ट्रीज बेच रही हैं। तो जो ट्रेडिशनल वीवर्स हैं उनका जो बिजनेस है वो पूरा यहाँ पे खत्म हो गया। इसके अलावा जो चाइल्ड लेबर है उनको भी एम्प्लॉयड किया गया। अब चाइल्ड लेबर को क्यों एम्प्लॉय कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या होता है, चाइल्ड लेबर को इसलिए लाया गया क्योंकि वो पैसे भी कम ले रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा बंधुआ मजदूरी में हम जो चाहे वो बच्चे से करवा सकते हैं, बच्चे से मार के डांट के काम करवा सकते हैं। इसके अलावा वुमेन्स को भी जो है, लेबर को भी जो है यहाँ पे रखा गया इनको, क्योंकि काफ़ी कम पैसे जो है देना पड़ते थे और काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पे हम इनसे काम करवा सकते हैं। तो ये बेसिकली चीज़ें रही हैं। इसके अलावा एक नेगेटिव इंपैक्ट ये रहा कि कॉलोनियल जो है एक्सपांशन यहाँ पे शुरू हुआ। कॉलोनीज की जो एक्सपांशन है वो यहाँ पे ज़्यादा बढ़ी, उसकी डिमांड बढ़ी कि ज़्यादा से ज़्यादा कॉलोनीज जो है हमारी होना चाहिए, क्योंकि हम क्या कर सकते हैं, हम उससे जो है यहाँ पे जो रॉ मटेरियल्स है वो जो है हमको मिलेगा। जितनी ज़्यादा कॉलोनीज हमारी होंगी उतना ज़्यादा रॉ मटेरियल जो है हमें यहाँ पे मिलेगा। इसके अलावा पॉपुलेशन भी जो है यहाँ पे इंक्रीज हो रही है। क्यों? क्योंकि स्लम्स भी जो है यहाँ पे बढ़ रहे हैं और लो वेजेस हमको देखने को मिल रहा है। पहले क्या होता था कि भाई पैसे अच्छे मिल रहे हैं, क्यों? क्योंकि काम कारीगर कम थे, लेकिन अब यहाँ पे इतना एडवांसमेंट हो गया है, लोग जो है माइग्रेट हो के जो गांव से हैं वो शहर आ रहे हैं, तो यहाँ पे इतने ज़्यादा लोग हो गए हैं कि वेजेस जो है यहाँ पे कम है, मतलब पैसा कम है लेकिन काम करने वाले जो है बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा स्लम्स भी जो है यहाँ पे डेवलप हो गए। जब इतने सारे लोग आ रहे हैं और उनको काम करने के उतने पैसे भी नहीं मिल रहे हैं तो वो कहाँ रहेंगे? स्लम्स में ही रहेंगे। तो स्लम्स में जब रहेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, बीमारियाँ भी फैलेंगी, ठीक है। तो कॉलेरा वॉलेरा जैसी जो बहुत सारी बीमारी हैं वो वहाँ पे फैली। उसके बाद लोगों की भी जो है यहाँ पे डेथ हुई। इसके अलावा हेल्थ और एनवायरनमेंट, तो हेल्थ पे मैंने आपको बताया किस तरीके से यहाँ पे बीमारी फैल रही है। एनवायरनमेंट जो है सबसे इंपॉर्टेंट इशू है। तो एनवायरनमेंट में क्या हुआ भाई, इतना जब आप कोल को बर्न कर रहे हो, इतना धुआं जब निकल रहा है तो उससे क्या हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है। और आज जो हम देख रहे हैं, जो 200-300 साल पुराना जो ये सब कारनामा इंग्लैंड ने किया है, तो उसी का भी जो है असर हम आज हमको जो है अब यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर हम industrialisation की बात करें तो industrialisation तो हुआ, लेकिन यहाँ पे बहुत एडवांस गन्स भी जो है यहाँ पे डेवलप करे गए, एम्यूनेशन भी जो है यहाँ पे डेवलप करे गए, जो आगे तक जो है यहाँ पे वर्ल्ड वॉर की स्थिति जो है यहाँ पे बनाएगा। लेकिन इसका नेगेटिव इंपैक्ट रहा है सोशलिज्म के लिए, ठीक है। इन्होंने क्या किया, नेगेटिव इंपैक्ट जो बेसिकली यहाँ पे नेगेटिव इंपैक्ट ने एक सोशलिज्म को जो है यहाँ पे जन्म दिया है। अब सोशलिज्म क्या होता है, तो सोशलिज्म यहाँ पे ये कहता था कि भाई पूरा हक जो है मालिकाना हक नहीं होना चाहिए, पूरा हक जो है यहाँ पे बराबर बराबर होना चाहिए। मतलब प्रॉपर जो है लोगों को भी जो है यहाँ पे रिसोर्सेज पे जो रिसोर्सेज पे जो है सिर्फ मालिकाना हक ना हो, जो लोग हैं उनका भी जो है यहाँ पे हक होना चाहिए। तो ये जो है सोशलिज्म जो है यहाँ पे डिफाइन किया जाता है इस तरीके से। तो I hope कि आपको जो है इस लेक्चर में industrial revolution के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा कि एक्चुअली में औद्योगिक क्रांति जो है क्या रही है। लेकिन अब लास्ट में मैं आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछूंगा कि आपको क्या लगता है कि industrial revolution के पॉजिटिव इंपैक्ट ज़्यादा है या नेगेटिव इंपैक्ट ज़्यादा है? तो अपने ओपिनियन कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।